यहाँ पर हमारे सामने एक कहानी है। कहानी में तीन अल्फाज है, roti, कुत्ता और बच्चे। एक बहुत गरीब घर में माँ अपने दो बच्चों के साथ रहती थी। साथ ही एक कुत्ता भी इनके घर के बाहर हमेशा रहता था। गांव में बारिश ना होने की वजह से दो दिन हो चुके थे, इनके यहाँ चूल्हा तक नहीं जला था। बच्चे भूख से तड़प रहे थे। माँ ने बड़ी मुश्किल से थोड़े से गेहूं लाए और इसे पीस कर रोटियां बनाई। तीन रोटियां तैयार हुई। माँ और दोनों बच्चे खाने के लिए बैठ गए। इसी वक्त कुत्ता भी इनके पास आ खड़ा हुआ। इन तीनों ने एक दूसरे का मुंह देखा। कुत्ता roti की तरफ देख रहा था। बेचारा कई दिनों से भूखा था। सबसे पहले छोटे बेटे ने अपनी roti के चार टुकड़े किए और सामने रख दिया, एक सामने रख दिया। इस तरह बड़े लड़के और माँ ने भी ऐसा ही किया। अब टोटल हो गए बारह टुकड़े। माँ ने इनमें से चारों में तीन तीन टुकड़े तकसीम कर दिए। इस तरह से यहाँ पर जो roti के जो टुकड़े थे वो सब लोगों को जो है तो मिल जाते हैं और सब खा लेते हैं, है ना। बारह टुकड़े हो गए और चार लोग थे तो तीन चौक बारह, तो बारह टुकड़ों में से सब लोग अपने अपने तीन तीन टुकड़े खा लेते हैं। ये हुई एक कहानी। आप लोग भी ऐसे ही तीन अल्फाज की मदद से कहानी बना सकते हैं और इस कहानी को भी आप लोग याद करना है।